तो यार आज देखने वाले हम लोग प्राइम्स एल्गोरिदम की। प्राइम्स एल्गोरिदम क्या होता है और किस तरह से प्राइम्स एल्गोरिदम की सहायता से आप लोग फाइंड आउट कर सकते हो Minimum Spanning Tree को। तो ये Minimum Spanning Tree को फाइंड आउट करने के लिए एक एल्गोरिदम होता है। देखते हैं यार कैसे काम करता है ये, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे और वापस से प्रेम को मिलेंगे। अब प्रेम की दिक्कत क्या थी ये आपको पता है, और प्रेम की दिक्कत कौन सॉल्व करेगा, इसका बड़ा भाई प्रेम या प्राइम भी कहते हैं लोग, Prim's algorithm, ठीक है, Prim's algorithm. और ये जो Prim's algorithm है ना, ये सॉल्व करने वाला है प्रेम की दिक्कतों को, क्योंकि प्रेम को मिलने वाला है उसका प्रेम इस एल्गोरिदम की सहायता से, ठीक है। तो प्रेम की कहानी तो पिछले वीडियो में हमने देख ही ली थी कि क्या है, कि ये क्या करना चाहता है। ये चार सिटीज़ हैं, उन चारों सिटीज़ को विजिट करना चाहता है और कम से कम पैसे अपनी जेब से खर्च करना चाहता है, और क्यों ना करे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जल्दी से कनेक्टेड और कंप्लीट ग्राफ दोबारा देखते हैं। मुझे पता है मैं बार-बार दिखा रहा हूँ आप लोगों को, बट यार, अ, जब देख रहे हो इस एल्गोरिदम को एक क्लैरिटी होनी चाहिए दिमाग में, सब कुछ क्लियर अगर आप लोगों को रहेगा तो बहुत अच्छा आप लोग सीख पाओगे। तो देखो connected graph, there is a path, किसी भी दो पॉइंट के बीच में देयर इज अ पाथ, ठीक है। Complete graph, there is an edge between any two point, और सारे पॉइंट के लिए, यानी कि कोई भी दो पॉइंट उठा लो एक एज जरूर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। अब एक बात यहाँ पर करते हैं कि जो, अ, स्पैनिंग ट्री है इसको स्पैनिंग ट्री क्यों कहते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो ये सारे नोड्स को स्पैन करता है, ठीक है। ये एक ऐसा ट्री होता है जिसके अंदर सारे के सारे नोड्स होते हैं, ठीक है। और दूसरी बात क्या होती है, दूसरी बात ये होती है कि एक ट्री होता है, और ये ट्री क्यों होता है, हमने देखा था कि ट्री किस तरह से होता है। एक नोड यहाँ पर है जैसे मान लो, फिर एक यहाँ पर है ऐसे, तो आप इस तरह से इसको रख सकते हो, ठीक है। अ, ये एक स्क्यू ट्री ज़रूर होता है, मान लो मैं इसको 71 कर दूं तो ये इस तरह से एक ट्री की तरह आप इसको बना सकते हो, ठीक है। बहुत सारे नोड्स इसमें जोड़ सकते हो, ठीक है। आई होप समझ में आ गया आप लोगों को। तो कुल मिला के ये बात है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग एक ट्री है ये स्पैनिंग ट्री, और ये स्पैन करता है सारे नोड्स को, ये बात समझ लो, ठीक है। तो ये भी क्लियर हो गई बात, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं हम जल्दी से अपना Prim's algorithm क्या है। Prim's algorithm, Prim's algorithm क्या कह रहा है हमसे, ठीक है। तो वापस से what is a spanning tree, क्या होता है स्पैनिंग ट्री, हमने देख लिया था यार ये सब चीज़ें। मैंने ये स्लाइड यहाँ पर इसलिए रखी, जल्दी से एक नज़र आप लोग मार लो। हमने कॉस्ट की बात करी थी और हमने Minimum Spanning Tree क्या होता है इसकी बात करी थी। कॉस्ट के बारे में हमने क्या कहा था कि किसी भी स्पैनिंग ट्री की कॉस्ट होती है sum of the weights of all the edges in the tree, उस ट्री के अंदर जितनी भी एजेस हैं उनका सम, ठीक है। और Minimum Spanning Tree की भी हमने बात करी थी कि ये वो स्पैनिंग ट्री है जिसमें कम से कम कॉस्ट इन्वॉल्व होती है, ठीक है। तो ये तो हमने ऑलरेडी देख लिया था, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे जल्दी से और इस चीज़ को देखेंगे। Prim's algorithm क्या है, अब Prim's algorithm के बारे में बात करते हैं। तो ये ग्रीडी अप्रोच है। सबसे पहले ये ग्रीडी अप्रोच है। ग्रीडी का मतलब होता है लालची, यानी कि आपको लालच है, आप अच्छे की तरफ भाग रहे हो, जो अच्छा दिख रहा है शॉर्ट टर्म में उसकी तरफ भाग रहे हो। एक तरह से ये वाले अप्रोच को ग्रीडी अप्रोच बोला जाता है, ठीक है। सबसे पहले ये ग्रीडी अप्रोच है, ये हमें पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर इसकी स्टेप्स सुनो, ये दो स्टेप्स आपने समझ ली और ज़्यादातर लोगों से एग्जाम में यही चीज़ पूछी जाएगी कि किस तरह से एक Prim's algorithm की सहायता से Minimum spanning tree को बनाया जा सकता है। और ये अगर आप लोगों ने समझ ली ना, इसकी अंडरस्टैंडिंग आप लोगों को आ गई ना, तो समझ लो आपको सब कुछ आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि Prim's algorithm में हम ग्रो करते हैं स्पैनिंग ट्री को स्टार्टिंग पोजीशन से। हम इस के फोर की बात करते हैं। के फोर का क्या मतलब है? के फोर का मतलब है कि ये एक कंप्लीट graph है और इसके अंदर चार नोड्स हैं, ठीक है, यानी कि सारे के सारे नोड्स एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देखो, अगर मैं एमएसटी बनाना चाहूँ, Minimum spanning tree बनाना चाहूँ, तो मैं कहाँ से स्टार्ट कर सकता हूँ? मैं किसी भी किसी भी एज से स्टार्ट कर सकता हूँ। मुझे अभी यहाँ पर सबसे अच्छी जो एज दिखाई पड़ रही है वो वन वाली दिखाई पड़ रही है, यानी कि थ्री से लेके वन में अगर मैं कनेक्ट करूँ तो, ठीक है, मुझे ये ये एक एज सबसे अच्छी दिखाई पड़ रही है, तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर दूंगा थ्री वन, ठीक है, और इसकी कॉस्ट है वन, ठीक है। मुझे कैसे पता? ये मुझे गिवन है, ठीक है, यहाँ पर आप देखो गिवन है। अब थ्री से लेके वन तक मैंने कनेक्ट कर दिया, एक मेरी यहाँ पर एज मुझे मिल गई। अब वन से कनेक्ट करने के मेरे पास क्या क्या ऑप्शन है? मैं वन से जीरो को कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं इस स्पैनिंग ट्री को बढ़ाने की कोशिश करूँ, अब देखो स्पैनिंग ट्री बनाने के लिए एक बात तो साफ है कि अगर ये graph जी है तो मुझे इसका सब graph बनाना है, ठीक है। और सब graph बनाने के लिए मैं या तो वन को जीरो से कनेक्ट करूंगा या टू से कनेक्ट करूंगा, और थ्री को भी जीरो से कनेक्ट करूंगा, यानी कि इस डायरेक्शन में बढ़ाऊंगा या फिर इस डायरेक्शन में बढ़ाऊंगा थ्री से, ठीक है। मैं क्या करूंगा, मैं देखूंगा कि मुझे सबसे अच्छा ऑप्शन कहाँ मिल रहा है। मैं थ्री को यहाँ से बढ़ाऊँ या फिर वन को यहाँ से या यहाँ से बढ़ाऊँ, तो मुझे सबसे अच्छा ऑप्शन वन को बढ़ाना दिख रहा है, क्योंकि सबसे छोटी जो कॉस्ट है एसोसिएटेड वो वन को बढ़ाने से है। तो मैं वन को अगर ज़ीरो से कनेक्ट कर दूं तो एडिशनल कॉस्ट क्या मिलेगी मुझे? मुझे टू मिलेगी। और यहाँ पर ये नोड ज़ीरो है, ठीक है, ये नोड ज़ीरो है। अब यहाँ पर आप लोग ये चीज़ देखो कि मेरा जो ट्री है अब कुछ इस तरह से दिख रहा है, यानी कि थ्री वन और ज़ीरो उसके अंदर ऑलरेडी मौजूद है। अब अब सुनो मेरी बात ध्यान से। अब मुझे आप एक बात बताओ, यहाँ पर ज़ीरो से कनेक्ट करने के मेरे पास क्या क्या ऑप्शन है? ज़ीरो से कनेक्ट करने का एक ऑप्शन तो मेरे पास टू है, और ज़ीरो से ही मैं कनेक्ट कर सकता हूँ थ्री को, नहीं थ्री को नहीं कर सकता, क्योंकि थ्री को अगर मैंने कनेक्ट कर दिया, ऑप्शन तो है, अगर कर दिया तो ये एक साइकिल बन जाएगी जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है, ये स्पैनिंग ट्री नहीं हो पाएगा अगर साइकिल बन गई तो, ठीक है। तो अब आप लोग यहाँ पर देखो, या तो मैं ज़ीरो को कर दूंगा, मैं सारे ऑप्शंस लिख देता हूँ, मैं डॉटेड में ऑप्शंस को लिख रहा हूँ। मैं ज़ीरो को कनेक्ट कर सकता हूँ टू से और उसकी कॉस्ट एसोसिएटेड क्या होगी, उसकी कॉस्ट एसोसिएटेड थ्री होगी। ज़ीरो को मैं थ्री से नहीं कर सकता, थ्री को देखता हूँ मैं किस किस से कर सकता हूँ। थ्री को मैं कर सकता हूँ टू से और किसी से नहीं कर सकता, क्योंकि और किसी और से मैंने करा तो यहाँ पर साइकिल बन जाएगी, ठीक है। तो थ्री को मैं किससे कर सकता हूँ, मैं थ्री को कर सकता हूँ टू से। तो अगर मैं थ्री को टू से करता हूँ, यानी कि ये वाला जो ऑप्शन है तो कॉस्ट फिफ्टीन है, ज़ीरो को टू से करता हूँ तो कॉस्ट थ्री है, तो ऑब्वियसली मैं ज़ीरो को टू से करूँगा, इस वाले ऑप्शन को मैं हटा दूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको मिटा लेता हूँ यहाँ से, ये ऑप्शन मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। ये ऑप्शन बढ़िया है, इस ऑप्शन को मैं अपना लूँगा और वो जो ऑप्शन मैंने अभी बनाया था जो कि मैंने अभी मिटा दिया उसको मैं ठुकरा दूंगा, तो ये वाला ऑप्शन मैं अपना लूँगा, ठीक है। तो कॉस्ट क्या हो जाएगी स्पैनिंग ट्री की, कॉस्ट ऑफ एमएसटी, यानी कि इस Minimum Spanning Tree की कॉस्ट क्या हो जाएगी, इस Minimum Spanning Tree कॉस्ट हो जाएगी one plus two plus three which is six, three plus three six, ठीक है। तो सिक्स हो जाएगी इस Minimum Spanning Tree की कॉस्ट। तो ये जो Minimum Spanning Tree मैंने निकाला ये Prim's algorithm की सहायता से निकाला। यहाँ पर जो Prim's algorithm है वो हमें ये वाला एमएसटी निकाल के देता है, यानी कि Minimum Spanning Tree जो है वो ये होगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि एक और एग्जाम्पल देखेंगे, और एक और एग्जाम्पल देखना हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, एक ग्राफ को ड्रॉ करूँगा और उस ग्राफ को ड्रॉ करने के बाद आप लोगों को एक अच्छा आइडिया दूंगा कि किस तरह से Prim's algorithm को अप्लाई किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास एक ग्राफ गिवन है जी, और इस ग्राफ जी के अंदर हमको एमएसटी निकालना है Prim's algorithm का इस्तेमाल करके। तो ये क्योंकि एक बड़ा ग्राफ है और मैं अंदाजे से काम नहीं करना चाहता, मैं अच्छी तरह से Prim's algorithm को फॉलो करना चाहता हूँ, इसलिए मैं क्या करूँगा, दो सेट्स को मेंटेन करूँगा। एक है मेरा सेट ए और एक है मेरा सेट वी। तो एक सेट ए और एक सेट वी, ये दोनों सेट्स को मैं मेंटेन करूंगा और इन दोनों सेट के अंदर मैं क्या करूंगा, रखूंगा वो नोड्स जो कि एमएसटी में इंक्लूडेड है और वो नोड्स जो कि एमएसटी में इंक्लूडेड नहीं है। तो मैं स्टार्ट करूंगा किसी भी एक नोड से, ठीक है। और वो नोड कौन सा होगा, वो नोड मेरा होने वाला है वन, ठीक है। तो मैं वन से स्टार्ट करूंगा, मैं किसी भी नोड से स्टार्ट कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर अपना एमएसटी बना रहा हूँ, इनफैक्ट मैं अपने एमएसटी को यहाँ से बनाना स्टार्ट करूंगा और मैं आपको रीज़न बताऊंगा उसका क्या है, क्योंकि मेरा एमएसटी यहाँ पर एक्सपेंड होगा लेफ्ट और राइट दोनों डायरेक्शन में, इसलिए मैं थोड़ा बीच में रखूंगा इसको, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने वन से स्टार्ट करा और मेरे ए की वैल्यू भी वन है और वी की वैल्यू आपके सामने है। इसमें zero two three four five six nodes हैं क्योंकि ये मेरे एमएसटी में इंक्लूडेड नहीं है और ये मेरा एमएसटी है जो मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूँ बाय द वे, ठीक है। तो अब मेरे पास क्या क्या ऑप्शंस है, ऑप्शंस की बात करते हैं। ऑप्शंस को मैं रेड कलर से लिखता हूँ और मैं आपको ऑप्शन बताता हूँ मेरे पास क्या क्या है, ठीक है। एक तो मेरे पास ऑप्शन ये है कि मैं वन को टू से मिला दूं और एक मेरे पास ऑप्शन ये है कि मैं वन को सिक्स से मिला दूं। क्या मेरे पास कोई और ऑप्शन है? अच्छा, जब मैं ऑप्शंस कह रहा हूं तो उसका मतलब क्या है? ऑप्शंस का मतलब है कि मैं मैच करूंगा ए के अंदर किसी भी नोड को वी के अंदर किसी भी नोड से एमएसटी की कंडीशन को फॉलो करते हुए। तो मुझे ए के अंदर का कोई भी नोड को मिलाना है वी के अंदर किसी भी नोड से Minimum Spanning Tree की कंडीशन को फॉलो करते हुए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो रिजल्टिंग ट्री बने वो Minimum Spanning Tree बनना चाहिए। मैं साइकिल्स नहीं क्रिएट कर सकता, मैं कोई ऐसा काम नहीं कर सकता जिससे मेरा Minimum Spanning Tree ना बन पाए। तो इस इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए मेरे पास ऑप्शंस वन और वन टू टू और वन टू सिक्स है। क्या कॉस्ट है इनसे एसोसिएटेड? वन से टू ट्वेंटी, वन से सिक्स, सिक्स आप लोग देख सकते हो यहाँ पे वन से सिक्स अगर मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा तो इसकी कॉस्ट यहाँ पर सिक्स है और वन से टू अगर मैं मिला दूंगा जाऊँगा तो ट्वेंटी की कॉस्ट मुझे इनकर करनी पड़ेगी। ऑब्वियसली मैं वन से सिक्स की कॉस्ट को चुनूंगा और वन से ट्वेंटी की कॉस्ट को, सॉरी वन से टू की कॉस्ट को नहीं चुनूंगा जो कि ट्वेंटी है। तो मैं क्या करूँगा, मैं मिला दूंगा वन को टू से, तो मैं वन को टू से मिला दूंगा, तो मैं कहूँगा वन को मैं टू से, सॉरी वन को सिक्स से मैं मिलाना चाहता हूँ, टू से नहीं सिक्स से, क्योंकि वन टू सिक्स की कॉस्ट जो है वो सिक्स है और ये कॉस्ट ज़्यादा है, ये मैं नहीं यूज़ करूँगा, इससे नहीं मिलाऊंगा। और मेरा ऑप्शन जो है वो मैंने चूज़ कर लिया वन टू सिक्स, इसलिए मैं यहाँ पर अब लिख दूंगा वी को और ए को। तो जो मेरा अपडेटेड we है वो क्या है, मैंने वन को सिक्स से मिला दिया इसलिए सिक्स हट जाएगा मेरे वी से इस बार, ठीक है। और ये मेरा अपडेटेड वी है और मेरा अपडेटेड ए क्या है, इसमें सिक्स आ जाएगा। याद रहे कि ए है वो नोड्स जो कि एमएसटी में इंक्लूडेड है और वी है वो नोड्स जो कि एमएसटी में इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है, ये बात याद रखना आप। और मैं जैसे जैसे अपना एमएसटी को ग्रो करता जाऊंगा वैसे वैसे मैं वी और ए को अपडेट करता जाऊंगा, ठीक है। अब ए के सारे नोड्स जो कि वन और सिक्स हैं, क्या इनमें से मैं वी के किसी नोड को मिला सकता हूँ? क्या ऑप्शंस है मेरे पास, देखता हूँ क्या ऑप्शंस हैं। तो मैं यहाँ पर अपने ऑप्शंस लिखता हूँ, क्या ऑप्शंस है मेरे पास। एक ऑप्शन तो मुझे यहाँ पर वन टू टू दिख ही रहा है जो कि मेरे पास पहले भी था और उसकी कॉस्ट थी ट्वेंटी। क्या मैं वन को किसी और नोड से मिला सकता हूँ? नहीं। क्या मैं सिक्स को किसी नोड से मिला सकता हूँ? यस, मैं सिक्स को फाइव से मिला सकता हूँ, कॉस्ट होगी एटीन। और कोई ऑप्शन मुझे दिख नहीं रहा है, ना मैं वन को किसी से मिला सकता हूँ ना मैं सिक्स को किसी से मिला सकता हूँ वी में। तो ए के अंदर कोई नोड चुनते हुए वी के अंदर मिलाने के सिर्फ दो ऑप्शंस मुझे दिख रहे हैं, एक है वन टू टू और एक है सिक्स टू फाइव। ऑब्वियसली मैं सिक्स टू फाइव चुनूंगा क्योंकि कॉस्ट कम है, वन टू टू नहीं चुनूंगा। और क्योंकि ऐसा है तो मैं सिक्स टू फाइव को जो है मिला दूंगा, ठीक है। तो मैं सिक्स टू फाइव को मिला दूंगा और आप लोग देखो मैं सिक्स को फाइव से मिला दूंगा, तो मैं सिक्स को फाइव से इस तरह से मिला दूंगा, ठीक है। और अपने वी और, अ, जो मेरे ए है उनको मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। क्या हो जाएगा मेरा वी, इसके अंदर से फाइव गायब हो जाएगा, जीरो टू थ्री और फोर हो जाएगा, और ए क्या हो जाएगा वन फाइव और सिक्स, ठीक है, वन फाइव और सिक्स। अब क्या ऑप्शन है मेरे पास, अब बात करते हैं दोबारा से ऑप्शंस की। क्या है मेरे पास ऑप्शंस? अब मेरे पास ऑप्शंस हैं, एक वन टू टू का ऑप्शन तो मेरे पास अभी भी है जिसकी कॉस्ट ट्वेंटी है। क्या मैं वन को किसी और से मिला सकता हूँ? नहीं, वन की बात हो गई पूरी। फाइव को मैं किससे मिला सकता हूँ? जीरो से और फोर से, और मुझे कुछ दिख नहीं रहा है। फाइव को जीरो से मिलाया जा सकता है, फाइव को फोर से मिलाया जा सकता है। कॉस्ट भी लिख देता हूँ, सत्रह और पंद्रह, फाइव को फोर से मिलाने की कॉस्ट पंद्रह। क्या सिक्स को किसी से मिलाया जा सकता है? नहीं, सिक्स को वन और फाइव से मिलाया जा सकता था बट वो ऑलरेडी मिला हुआ है, तो अब कोई ऑप्शन नहीं है सिक्स को मिलाने का। तो ये तीन ऑप्शन हैं हमारे पास। ऑब्वियसली मैं पाँच को चार से मिलाऊंगा क्योंकि कॉस्ट यहाँ पर कम है, तो मैं पाँच से मिला दूंगा चार को।
ठीक है, तो मैं यहाँ पर इस तरह से चार लिख दूंगा, ठीक है, अच्छी तरह से लिख देता हूँ। तो यहाँ पर पाँच को मैं चार से मिला दूंगा, ठीक है, पाँच को चार से मिला दूंगा और मेरे यहाँ पर वी और ए को भी अपडेट करूँगा। तो मैं ज़रा इसको मिटा देता हूँ जल्दी से और वी और ए को भी अपडेट करूँगा, तो वी और ए को भी अपडेट कर देता हूँ। इस बार वी के अंदर क्या होगा, फोर चला जाएगा वी के अंदर से, क्योंकि फोर अब इंक्लूडेड है एमएसटी में और वी के अंदर आते हैं not included in MST, ठीक है, तो फोर चला जाएगा, जीरो टू थ्री हो जाएगा ये, ठीक है। और ए क्या हो जाएगा, वन फोर फाइव और सिक्स, क्योंकि ये एमएसटी के अंदर हैं तो वन फोर और फाइव सिक्स एमएसटी के अंदर हैं। दोबारा बात करते हैं हम नए ऑप्शंस की। अब क्या ऑप्शंस हैं हमारे पास, अब क्या ऑप्शंस हैं, व्हाट आर द ऑप्शंस. देखो यार, वन से टू को मिलाने का ऑप्शन तो अभी भी है, वो तो पता नहीं हमारे साथ ज़िंदगी भर पड़ गया है, पता नहीं वन से लेकर टू का ऑप्शन तो आज भी है, ठीक है। क्या वन को और किसी से मिलाया जा सकता है? नहीं, तो वन की कहानी पूरी। क्या फोर को किसी से मिलाया जा सकता है? फोर को हाँ थ्री से मिलाया जा सकता है और ज़ीरो से मिलाया जा सकता है, थ्री से मिलाया जा सकता है और ज़ीरो से मिलाया जा सकता है। कॉस्ट लिख देते हैं, फोर टू थ्री की ट्वेल्व है, फोर टू ज़ीरो की थर्टीन है। क्या फोर को किसी और से मिलाया जा सकता है? फाइव से मिलाया जा सकता है, बट वो हो गया है, ठीक है। तो फाइव की कहानी भी, फोर की कहानी भी हमारी खत्म हो गई। अब फाइव की बात करते हैं, फाइव को सिर्फ ज़ीरो से मिलाया जा सकता है। क्या है कॉस्ट? सेवनटीन। क्या फाइव को किसी और से मिलाया जा सकता है? नहीं। अब सिक्स की बात करते हैं, सिक्स को क्या वी के अंदर किसी से मिलाया जा सकता है? सिक्स को वी के अंदर नहीं, किसी से नहीं मिलाया जा सकता। Minimum cost four two three है, ये हम रिजेक्ट करेंगे और फोर टू थ्री चुनेंगे क्योंकि कॉस्ट मिनिमम है, ठीक है। तो फोर को हम थ्री से मिला देंगे। आप लोग देखो यहाँ पर मैं थ्री से मिला रहा हूँ फोर को, ठीक है। और अब हम इसको मिटा देंगे अपने ऑप्शंस को और हम ए और वी को अपडेट करेंगे, ठीक है। ए और वी को अपडेट करेंगे और दोबारा बात करेंगे फिर ऑप्शंस की। अब जो मेरा वी है उसके अंदर, उसके अंदर से क्या चला गया, उसके अंदर से थ्री चला गया और ए के अंदर थ्री आ गया। तो अब ए है वन थ्री फोर फाइव और सिक्स, ये एलिमेंट्स है मेरे ए के अंदर। अब अगर मैं ऑप्शंस की बात करूं, ऑप्शंस मेरे पास अब क्या क्या है। अगर मैं ऑप्शंस की बात करूं, क्या मैं वन को किसी से मिला सकता हूं? मैं जीरो से स्टार्ट करता हूं, मैं वी, वी से देखता हूं, मुझे ए के अंदर किसी को वी से मिलाना है या फिर वी के अंदर किसी को किसी ए से ए की किसी नोड को मिलाना है, ठीक है। तो मुझे ए के अंदर किसी नोड को वी से या फिर वी के अंदर किसी नोड को ए से मिला, मिलाएंगे तो दोनों ही मिलेंगे ना। तो वी के अंदर कम नोड्स है इसलिए अब मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा। देखो वन को किस किस से मिलाया जा सकता है? क्या वन को जीरो या टू में से किसी से मिलाया जा सकता है? हाँ, वन को टू से मिलाया जा सकता है, तो मैं लिख दूंगा कॉस्ट ट्वेंटी। क्या वन को किसी और से मिलाया जा सकता है? नहीं, और किसी से नहीं मिलाया जा सकता। थ्री की बात करते हैं, क्या थ्री को किसी से मिलाया जा सकता है?
थ्री को टू से मिलाया जा सकता है, बिल्कुल थ्री को टू से, थ्री को जीरो से नहीं मिलाया जा सकता, थ्री को टू से मिलाने की कॉस्ट इलेवन। क्या फोर को किसी से मिलाया जा सकता है? फोर को जीरो से मिलाया जा सकता है, बिल्कुल फोर को जीरो से मिलाया जा सकता है, कॉस्ट है थर्टीन, ठीक है। क्या फोर को टू से मिलाया जा सकता है? नहीं। फाइव की बात करते हैं, क्या फाइव को जीरो से मिलाया जा सकता है? नहीं, फाइव को नहीं मिलाया जा सकता है, बिल्कुल फाइव को जीरो से मिलाया जा सकता है। कॉस्ट कितनी है? कॉस्ट है सेवनटीन। क्या फाइव को टू से मिलाया जा सकता है? नहीं, फाइव को टू से नहीं मिलाया जा सकता। सिक्स को क्या जीरो से मिलाया जा सकता है? सिक्स को जीरो से नहीं, सिक्स को टू से नहीं, ठीक है। तो यही ऑप्शन है और थ्री को टू से मिलाना ऑप्टिमल है, सबसे कम कॉस्ट लग रही है और इनको हम इनकर नहीं करेंगे, जो सबसे सस्ता हमको देगा हम उससे खरीदेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये ऑप्शन भी चुन लिया। अब दोबारा से मैं वी को और ए को अपडेट करूंगा। देखो अब वी के अंदर सिर्फ ज़ीरो है और ए के अंदर क्या है, one two three four five and six, ठीक है। वी के अंदर ज़ीरो है, किस किस से मिलाया जा सकता है ज़ीरो को? वी के अंदर टू से, फाइव से और फोर से, ठीक है। तो ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो तीन ऑप्शंस है, ज़ीरो टू फाइव है, ज़ीरो टू फोर है एंड ज़ीरो टू टू है। मुझे क्लियरली ज़ीरो टू टू सबसे कम दिख रहा है जो कि आठ है, ठीक है। ज़ीरो टू फोर थर्टीन है और ज़ीरो टू फाइव है हमारे पास सेवनटीन, ठीक है। तो हम ये चुनेंगे और इसको हम इग्नोर मारेंगे, तो ज़ीरो को हम टू से मिलाएंगे और हमारी कॉस्ट एट होगी जो सब, जो कि सबसे कम होगी, ठीक है। और दोबारा से हम जो है अपडेट कर देंगे अपने वी को जो कि अब खाली हो चुका है और ए को जिसके अंदर सारे के सारे नोट्स आ चुके हैं, zero one two three four five and six. और जब वी खाली हो जाए और ए के अंदर सारे के सारे नोट्स आ जाए तब हम अपने Prim's algorithm को स्टॉप कर देंगे, ठीक है, हम स्टॉप कर देंगे। और Prim's algorithm की कॉस्ट कितनी होगी? वन टू सिक्स की कॉस्ट जो कि सिक्स है, सिक्स टू फाइव की कॉस्ट जो कि एटीन है, फाइव टू फोर की कॉस्ट जो कि फिफ्टीन है, फोर टू थ्री की कॉस्ट जो कि ट्वेल्व है, थ्री टू टू की कॉस्ट जो कि इलेवन है और टू टू ज़ीरो की कॉस्ट जो कि एट है। और ये आप मुझे कमेंट में बताओगे कि ये कितनी आई, ठीक है। ग्राफ जी के एम एस टी की कॉस्ट कितनी आई, आंसर इन द कमेंट्स, ठीक है। I hope कि आपको मज़ा आया, समझ में आ गया Prim's algorithm. हमेशा इसी तरीके से निकालना, वी को और ए को मेंटेन करना, और इस तरह से किसी को भी समझाओगे अगर तो उसको समझ में आएगा क्या स्टेप्स आपने लिए। अगर आप अपने अंदाज़ा लगा लगा के ट्री बनाते जाओगे तो आप किसी को बता नहीं सकते क्या स्टेप्स आपने ली इस एमएसटी को बनाने के लिए, ठीक है।
ये वाला एमएसटी कैसे आया? ये अगर आप वी और ए की सारी सब्सिक्वेंट वैल्यूज़ दिखाते हो तो बहुत ही क्लियरली ये पता चल पाएगा कि किस तरह से आपका ये आया है, ठीक है। सो आई होप कि समझ में आ गया Prim's algorithm सबको, और हमने प्रेम की प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया, ठीक है। वो प्रेम जो कि परेशान बैठा था। अब ये जो प्रेम है इसको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी परेशानी को हमने दूर कर दिया। अब प्रेम को ऐसा बनने की ज़रूरत नहीं है, अब प्रेम खुश रहेगा, ठीक है। प्रेम के पिता का नाम था Prim's algorithm, प्रिम्स, और इसके चाचा का नाम है क्रुस्कल, जिसको हम देखने वाले हैं आने वाले वीडियोस में। आई होप मज़ा आया आप लोगों को, आई होप कि समझ में आया किस तरह से काम कर रहा है Prim's algorithm. आने वाले वीडियोस में हम लोग देखेंगे किस तरह से क्रुस्कल्स एल्गोरिथम काम करता है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.